हर हर महादेव जै महाकाल आज हम आपको लेकर आए हैं महाकाल की नगरी उज्जेन में महाकाल के दर्शन के लिए सबी 12 जोतिलिंगों में से महाकाल जोतिलिंग तीसरा और बहुती खास जोतिलिंग है और यह है दुनिया का एकमात्र दक्षिन मुखी शिवलिंग है यह मंदिर उजयन नगरी में शिप्रा नदी के टर्परिस्तित है तो आज हम भी चल पड़े हैं महाकाल के दर्शन के लिए तो आप भी हमारे साथ शामिल हो जाईए मेरे इस जर्णी में और मेरे साथ दर्शन कीजिए महाकाल के हमने अपना सफर दिल्ली में वाया ट्रेन स्टार्ट किया नए दिल्ली से इंडोर सिटी एक्सप्रेस जो दिल्ली से 9.50 पर रात को चलती है और सुबा उजयन में 8.25 सुबा सुबा पहुचा देती है यह बहुत ही अच्छी ट्रेन मुझे लगी टाइमिंग के हिसाब से क्योंकि इसमें साथा सफर रात को यह निकल जाता है और आप सुबा इस जन पहुच जाते है इस वीडियो में मैं आपको तीनों दर्शन करके दिखाँगा और जो इस वीडियो में बताने वाला हूं सबसे पहले हम जाएंगे नॉर्मल दर्शन के लिए जिसमें ना तो कोई टिकेट लिए हैं जो दर्शन एक दौन फ्री होते हैं उसमें आपको मैं दिखाता हूं कितनी दिक्कते होती हैं कितना ज्यादा रशा में मिलता है वो सब आपको इसमें देखने को मिलेगा तो अभी हम चल पड़े हैं अपने उसी रूट पर थोड़ा लंबा रस्ता है बाट रश पहले तो नहीं था बाट अब जितना हम महाकाल के नजदीक आते जा रहे हैं तो यहां पर भीड बढ़ती जा रही है तो यह देखिए इस तरह के जो रेलिंग लगी हुई है जो मेरे रेलिंग से उस साइड है वो वी आईपी दर्शन वाले है वो थोड़ा और करीब से देख पाते हैं महाकाल को और जो नॉर्मल दर्शन है फिरी वाला उसमें थोड़ा सा रश ज्यादा है भीड ज्यादा है और थोड़ा सा डिस्टेंस में भी दूर है अब हमने शेकरी दर्शन के लिए परचिकट आई है जो 250 रुपीज की है और आपको जो रस्ता मिलेगा वो थोड़ा शोट मिलेगा और भीड भी बिल्कुल नहीं है यहां पर तो मुझे लगता है 250 रुपीज में वर्थ इट है यह और यह देखिए आप महाकाल के थोड़े और भी पास आजाते हैं और यहां पर भी भीड मुझे बहुत कम दिखी और आप दर्शन भी अराम से कर पाएंगे जेतना टाइम आपको लेना है उतना आप ले सकते हैं थोड़ा यहां पर रुख भी सकते हैं बट जो नॉर्मल दर्शन है जो आप में आप देख रहे हैं यहां पर आपको तुरंत जो गार्ड रहते हैं आगे भेजते रहेंगी चलते रहीए तो मैं आपको सुझेस्ट मुझा हो खाल यहां से अप आराम से आप महाकाल के दर्शन कर सकते हैं जो तीसरे दर्शन भस्मारथि के वह सुबह सुबह 5 और यहाँ पर आरती होती है उसके लिए special आपको आना होगा भस मारती के लिए आपको जो महाकाल की श्रीमहाकालेश्वा.com की site है वहीं से आपको booking करनी होगी और जो 20-22 दिन पहले आपको booking करनी होगी तब आपको slot मापर मिलेंगा नहीं तो अगर आप लेट कर देंगे तो slot में नहीं मिलेंगे और बिना यहाँ पर booking के आप नहीं जा सकते भस मारती के लिए जो registration है वो सुबह 8 बज़े से start हो जाते हैं एक बात मैं और बताना चाहूंगा कि जो गर्ब गर्या के दर्शन होते हैं वो पूरे साल ओपन नहीं होते हैं उनका slot कभी कबर निकलता जैसे अभी जिस बार टाइम मैं गया था तो तब गर्ब गर्या के दर्शन बंद किये हुए थे उन्होंने बोला ता कि अक्टूवर में जाके स्टार्ट होंगे महादेव के महा का लेश्व उनके बाद यहां पर और भी बहुत से इने मन्दीर बनाए गए आप यहां आ पर तो वहाई पर एक काउंटर बना हुआ है, वहीं से परचिकट वाकर आप दर्शन करें, क्योंकि वो लोग बोलते हैं कि फिरी में यहां पर चपल रख दीजिए और आपसे परशाद सिर्फ लेना है, वो भी बहुत ज्यादा महहा देते हैं, इस तरह से आपका जाल में फसाते हैं और जाते हैं तो उसी टाइम पर आप जाएं तो आपको और भी ज्यादा अच्छा रहेगा, अगली सुबह हम अब भसमार्थी के लिए हम आए हैं, उसके लिए आपको प्रिंट आउट लेकर आने होंगे, अपने रेजिस्ट्रेशन के और उसके साथ आधार कार्ड, आपने ब भसमार्थी के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा, आपको सुबह एक या दो बज़े का स्लोट बुक करें, क्योंकि जतनी जल्दी आप आजाएंगे, आप उतना ही आके लाइन में आप लग जाएंगे, क्योंकि मैंने जैसे तीन चार बज़े का स्लोट बुक किया था, और यहां पर जो पूजा है वो चार बज़े के बाद होती है, तो हमारा नमर भोज़दा पीछे आया था, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा, एक तो जो अपना रूम है, वो मंदिर के भोज़दा आप पास मिलीजी, दूसरा और जो स्लोट बुक है भसमार्थी के ल पता निकाला और वहां पर वीडियो भी उन्हों ने बनाई, हमने तो अपने कैमरा एक्शली समिट करा दिया, जमा करा दिया था, लेकिन बहुत से लोग कैसे भी करके मुझे नहीं पता किस तरह से अपना कैमरा लेके गए हुए थे हैं, वहापर मॉबाइल, आगर आपके म में मंदिर के दर्शन से लेटर कोई और भी सवाल है, तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको कोशिश करूँ को सबकर जवाब